हे गाइस, ताज़ा खबरों के लिए लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और तुरंत खबर पाने के लिए घंटी के बटन को दबाएं।
अरे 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 आपल्या घरात कुणाचं लग्न आहे का? पूर्ण बस्तच घेऊन आली आहेस. किती हे कपडे?
अरे हिरा टेक्सटाइल्स मध्ये मॉन्सून सेल चालू आहे. फिफ्टी पर्सेंट पर्यंत ऑफ आहे. सो डिझायनर साड्या, lehenga, chunari, Punjabi suits, leggings, western wear, dress material, night gown सह आता जॉकीचे men's and women's exclusive innerwear पण आहे. म्हणून.
आजच भेट द्या हिरा टेक्सटाइल्स, हरिओम मार्केट, शहर पोलीस स्टेशन मागे, जळगाव.
हिंदू धर्म में भगवान गणेश की उपासना का विशेष महत्व है। विघ्नहर्ता भगवान गणेश प्रथम पूजनीय देवता हैं। मान्यता है कि भगवान गणेश की उपासना करने से सुख, समृद्धि, बुद्धि व बल आदि का आशीर्वाद प्राप्त होता है। हर साल भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को भगवान गणेश का जन्मोत्सव धूमधाम के साथ मनाया जाता है। इस दिन को गणेश चतुर्थी के नाम से भी जानते हैं। इस दिन लोग गणपति को ढोल नगाड़ों के साथ लाते हैं और उन्हें स्थापित करने के बाद विधि विधान से पूजा अर्चना करते हैं और अनंत चतुर्दशी के दिन उन्हें विदा किया जाता है। लेकिन इस साल गणेश चतुर्थी की डेट को लेकर लोगों के बीच कंफ्यूजन है, जाने कब है गणेश चतुर्थी। हिंदू पंचांग के अनुसार इस साल भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि 18 सितंबर को दोपहर बारह बजकर उनचालीस मिनट से प्रारंभ होगी और 19 सितंबर को दोपहर एक बजकर तैंतालीस मिनट पर समाप्त होगी। उदया तिथि मान्य होने के कारण इस साल गणेश चतुर्थी का पावन पर्व 19 सितंबर 2023 मंगलवार को मनाया जाएगा। इस दिन रवि योग का भी शुभ संयोग बन रहा है। गणपति sthapna का शुभ मुहूर्त ज्योतिषाचार्यों के अनुसार 19 सितंबर का दिन गणेश sthapna के लिए अत्यंत शुभ माना जा रहा है। 19 सितंबर को गणेश sthapna का शुभ मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर एक मिनट से दोपहर एक बजकर अट्ठाईस मिनट तक है। गणपति पूजा मुहूर्त के बारे में जानकर बताते हैं कि माना जाता है कि भगवान गणेश का जन्म मध्याह्न काल के दौरान हुआ था, इसीलिए दोपहर के समय को गणेश पूजा के लिए ज्यादा शुभ माना जाता है। हिंदू दिन के विभाजन के अनुसार मध्याह्न काल अंग्रेजी समय के अनुसार दोपहर के समान होता है। मध्याह्न मुहूर्त में भक्त लोग पूरे विधि विधान से गणेश पूजा करते हैं, जिसे षोडशोपचार गणपति पूजा भी कहा जाता है। गणेश मूर्ति sthapna विधि भी जान लीजिए। सबसे पहले चौकी पर गंगाजल छिड़कें और इसे शुद्ध कर लें। इसके बाद चौकी पर लाल रंग का कपड़ा बिछाएं और उस पर अक्षत रखें। भगवान श्री गणेश की मूर्ति को चौकी पर स्थापित करें। अब भगवान गणेश को स्नान कराएं और गंगाजल छिड़कें। मूर्ति के दोनों ओर रिद्धि सिद्धि के रूप में एक एक सुपारी रखें। भगवान गणेश की मूर्ति के दाईं ओर जल से भरा कलश रखें। हाथ में अक्षत और फूल लेकर गणपति बप्पा का ध्यान करें।
गणेश जी के मंत्र ऊं गम गणपतये नम मंत्र का जाप करें। गणेश चतुर्थी के दिन चंद्र दर्शन वर्ज्य होता है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन चंद्र के दर्शन करने से मिथ्या दोष अथवा मिथ्या कलंक लगता है, जिसकी वजह से दर्शनार्थी को चोरी का झूठा आरोप सहना पड़ रहता है। हर साल गणेशोत्सव का समापन अनंत चतुर्दशी के दिन किया जाता है। इस साल गणेश उत्सव का समापन 28 सितंबर 2023 गुरुवार को होगा। इस दिन ही देश भर में गणेश विसर्जन किया जाएगा। ब्यूरो न्यूज़, इंडिया AAPTAK, जलगांव।
गहने जो सजाए हसीन लम्हों को, हजारों डिजाइन्स जो बने मुस्कुराहट की वजह, विरासत जो जगाए हर मन में विश्वास। रतनलाल सी बाफना ज्वेलर्स, जहां विश्वास ही परंपरा है।